गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, तुडे वी विल दू क्लास थार्ड मैस वर्कशीट नमबर टॉन्टिफाइफ एंद चैप्टर इस इलेवन जक्स एंड मॉक्स, लैट्स स्टार्ट सॉल्विंग दा पर्कशीट, कोश्चन नमबर वन, सर्कल दा वैसल विच केन होल्ड मॉर वाटर, आपको यहां पर तीन कोश्चन के पार्ट दिये गए हैं, फिर इसमें तीन बरतन दिये गए हैं, वैसल दिये गए हैं, आपको इसमें से उस वैसल पर सरकल करना है, जो सबसे ज़्यादा पानी रख सकता है, फर्स्ट में देखिए इस वाले वैसल में या बरत अब यहाँ पर आपको कुछ कंटेनर्स या बरतनों के नाम दिये गए हैं और आपसे पूछा गया है कि इन कंटेनर्स या बरतन में कितने कप पानी आ सकता है फिर आपको अंदाजा लगा करके यहाँ लिखना है चलिए करते हैं इसको पहला कंटेनर है मग मेरा गैस था कि इसमें 10 कप वाटर आएगा फिर जब मैंने सही में मेजर किया तो वो 10 कप सी आया सेकिंड है ग्लास ग्लास में मेरा गैस था मेरा अंदाजा था कि 3 कप सी आएगे और एक्चोल में भी 3 कप सी आए यॉर वाटर बोटल मेरी पानी की बोटल में मुझे अंदाजा लगा कि 5 कप पानी आएगा और उसमें 5 कप पानी ही आया स्मॉल बकेट एक छोटी बाल्टी में मेरा अंदाजा था 20 कपस आएंगे लेकिन जब मैंने नापा तो उसमें 25 कपस से बकेट भर गई कोश्चन नमबर 3 देखिए अब आपको अपने घर में एक ऐसी बोतल की तलाश करनी है जिसमें एक लिटर पानी आ सकता हो वह कोई पानी की बोतल भी हो सकती है और तेल की खाली बोतल भी हो सकती है आप अपने माता पिता से भी एक लिटर की बोतल मान सकते हैं अब आपको क्या करना है इस बोतल को पानी से भर लेना है और आपको नीचे वाले कोश्चन के आंसर देने हैं first how much water the mug can hold more than a liter or less than a liter अब जो mug है वह कितना पानी अपने आप में भर सकता है एक लिटर से ज्यादा या एक लिटर से कम तो जब हमने इस bottle के पानी को मग में डाला तो हमें पता चला कि mug can hold more than a liter water मग में एक लिटर से ज्यादा पानी आ सकता है second how many glasses can be filled with one liter of water इस एक लिटर पानी से कितने glass पानी भर सकते हैं third how many bowls can be filled with one liter of water और एक लिटर पानी से कितनी कटोरिया भरी जा सकती है तो अब जब हमने करके देखा तो 5 कटोरिया भर गई थी बच्चों आपके हाँ जो glass और bowls होंगे उनके size अलग-अलग हो सकते हैं तो आपके ये answer अलग आ सकते हैं चलिए अब करते हैं question number 4 any liquid item like milk, oil, etc. is measured in liters बच्चों जो भी liquid items हैं जैसे तेल, घी, दूद या liquid items इनको हम liter में नाते हैं अब आपको अपने parents से ये पूछना है कि ये वाले items जो हैं वो कितने liter लेते हैं एक liter से एक liter लेते हैं एक liter से कम लेते हैं या एक liter से ज़्यादा लेते हैं तो चलिए पहला item है milk, दूद ये हम एक liter लेते हैं oil, तेल, तेल हम एक liter से ज़्यादा लेते हैं तो more than one liter पर हमने right का निशान लगा दिया गी, गी हम more than one liter लेते हैं इसलिए हमने यहाँ पर सही का निशान लगा दिया यह हम एक लिटर से कम लेते हैं तो हमने लेस देन वन लिटर पर निशान लगा दिया है आगे देखें कोशन नमबर फाइफ अगर बातल में 5 गलास पानी बनेगा तो इसका मतलद क्या है कि इसमें दो बोतल का पानी बनेगा 5 glass plus 5 glass जानी इस kettle में 10 glass पानी बन जाएगा खिक है बच्चो अब देखें question का first part how many glasses of water are needed to fill the kettle इस kettle को भरने के लिए कितने glass पानी चाहिए होगा हमें पता है कि इसको 5 plus 5 10 glass पानी चाहिए तो हम लिखते हैं 10 glasses of water are needed to fill the kettle Kettle को भरने के लिए 10 glass पानी चाहिए Second, which one holds more water? A kettle or a bottle? केतली और bottle में से किसमें ज़्यादा पानी आता है तो केतली में ही ज़्यादा पानी आता है हम answer लिखते हैं A kettle holds more water Third, देखिए How many glass pools of water are needed to fill both the pots? अब इन दोनों बर्तनों को भरने के लिए कितने glass पानी चाहिए बच्चों, बोतल को भरने के लिए 5 glass पानी चाहिए Kettle को भरने के लिए 10 glass water चाहिए तो दोनों को मिला करके 15 glass water चाहिए हम answer लिखते हैं 15 glass fulls of water are needed to fill both the pots दोनों बरतनों को भरने के लिए 15 गलास पानी चाहिए Question number 6 Match the following objects with the quantity of water they can hold अब यहाँ पर कुछ चीजों के नाम लिखे हैं और यहाँ पर एक अनुपात लिखा है कि वो कितने पानी को अपने आप में रख सकते हैं आपको अंदाजा लगा के इनको मैच करना है जैसे पानी की बोतल है इसमें 1 लिटर पानी आ सकता है रूफ वाटर टैंच छट पर पानी की टंकी में 500 लिटर पानी आ सकता है drinking water pot पीने का जो बरतन होता है इसमें पानी रखते हैं उसमें 10 लिटर वाटर आ सकता है और बकेट में 20 लिटर वाटर आ सकता है बच्चों यहाँ पर हमारी ये वर्क्षीट खत्म होती है और सब्जेक्ट की वर्क्षीट के आंसर्स के लिए आप हमारे चैनल पढ़ोंडिया को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को ज़्यादा सदा शेयर करना ना भूलें थैंक यू